आज हम एकदम रेस्टोरेंट या ढाबा स्टाइल Jain Shahi Paneer की सब्ज़ी बनाएंगे, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी और फ्लेवरफुल सब्ज़ी बनती है और कम से कम सामान के साथ सिर्फ 15 से 20 मिनट में सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाती है।
जय जिनेंद्र सभी को। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
Jain Shahi Paneer सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले हमें ग्रेवी तैयार करना है। तो ये सब्जी के लिए हमें ग्रेवी एकदम प्रॉपर टेक्सचर के साथ और कंसिस्टेंसी के साथ बनानी है। तो उसके लिए मैंने यहाँ चार पके हुए लाल टमाटर लिए हैं और ये मैंने थोड़ी बड़ी साइज़ के टमाटर लिए हैं। अगर आपके पास छोटे टमाटर है तो आप पाँच से छः टमाटर लेंगे। अब टमाटर में से हम डंठल हटा लेंगे और बीच में से कट लगाकर चेक करके फिर हम इस तरह से रफली कट कर लेंगे। तो चारों टमाटर को हमें इस तरह से रफली कट कर लेना है। और ग्रेवी के लिए हम पके हुए लाल टमाटर का ही यूज़ करेंगे, जिससे ग्रेवी का कलर बहुत अच्छा आएगा। तो देखिए टमाटर कट कर लिए हैं। और सब्जी के लिए मैंने यहाँ 200 ग्राम पनीर लिया है, जिसमें से हम छोटा टुकड़ा साइड में रहने देंगे, हम बाद में ऐड करेंगे। और जो बचा हुआ पनीर है उसे हम थोड़े बड़े टुकड़ों में कट कर लेंगे। तो ये मैंने मार्केट वाला पनीर का ही यूज़ किया है, आप चाहो तो पनीर घर पर भी बना सकते हो। तो देखिए पनीर को हमें इस तरह से मीडियम साइज़ में कट कर लेना है, न ज़्यादा छोटे टुकड़ों में कट करना है, न ज़्यादा बड़े टुकड़ों में। तो देखिए पनीर को कट कर लिया है। अब ग्रेवी बनाने के लिए कढ़ाई में एक टीस्पून घी डाल देंगे और एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा ऐड करेंगे। तो दालचीनी का टुकड़ा मैंने यहाँ Bhojmasale का यूज़ किया है और Bhojmasale के सारे स्पाइसेस और मसाले प्रीमियम क्वालिटी के हैं। अब इसमें हम Bhojmasale का तमालपत्र, लवंग, दो काली मिर्च, एक हरी इलायची को तोड़कर ऐड करेंगे और एक हरी मिर्ची के बारीक टुकड़े करके ऐड करेंगे और स्लो टू मीडियम फ्लेम पर सिर्फ एक से डेढ़ मिनट के लिए हल्का सौते कर लेंगे, जिससे मसालों का साइलेंट फ्लेवर आ जाएगा। अब इसमें हमने जो टमाटर कट किए थे वो भी ऐड करेंगे और गैस की फ्लेम मीडियम कर देंगे। इसमें आठ से दस काजू के टुकड़े ऐड करेंगे और एक टेबलस्पून मगजतरी के बीज ऐड करेंगे। साथ में हम भोज का कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी ऐड करेंगे। तो यहाँ एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, आधी टीस्पून नमक, आधी टीस्पून सौंठ पाउडर ऐड करेंगे और सारे मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और डेढ़ से दो मिनट के लिए इस तरह से चम्मच से चलाते हुए सौते करेंगे, जिससे टमाटर में से हल्का पानी छूटने लगेगा। अब इसमें हम एक कप पानी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ढककर पाँच से सात मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर पकने देंगे, जिससे टमाटर और काजू सब अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। बीच बीच में हम एक से दो बार ढक्कन खोल लेंगे और चेक कर लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसे हम वापस ढककर दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे। तो देखिए दो से तीन मिनट पकाने के बाद ढक्कन खोल लेंगे तो टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं और काजू भी सॉफ्ट हो गया है। तो गैस बंद करके इसे हम एक प्लेट में निकाल कर ठंडा कर लेंगे और ठंडा होने के बाद इसमें से तमालपत्र, इलायची और दालचीनी का टुकड़ा हटा लेंगे और इसे हम ग्राइंड करेंगे। तो ग्राइंड करने के लिए मैंने छोटा मिक्सर का जार लिया है। अब इसे हम सारा ऐड कर देंगे। अगर ज़्यादा है तो आप दो बैच में ग्राइंड करेंगे और इसे हम फाइन ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए ग्रेवी को हमने अच्छे से फाइन ग्राइंड कर लिया है और एकदम स्मूथ पेस्ट बनानी है। अब इसे हम एक बार छन्नी से छान लेंगे, जिससे हमारी ग्रेवी एकदम सिल्की और स्मूथ बनेगी। वैसे आप चाहो तो बिना छाने भी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि इसमें से हमने खड़े मसाले तो हटा लिए हैं, पर इस तरह से छानने से टमाटर में से जो भी बीज और छिलके बच गए हैं वो हट जाएगा। अब इसमें हम थ्री फोर्थ कप पानी ऐड करेंगे और एक बार अच्छे से मिक्स करके छान लेंगे। तो देखिए यहाँ हमारी ग्रेवी बनकर तैयार है। तो देखिए ग्रेवी को हम इस तरह छान कर फिर यूज़ करेंगे तो ग्रेवी हमारी एकदम रिच और स्मूथ बनेगी। अब सब्जी बनाने के लिए कढ़ाई में एक टेबलस्पून घी डाल देंगे और घी गर्म हो जाने के बाद इस तरह से पैन में थोड़ा स्प्रेड कर लेंगे, जिससे पनीर बिल्कुल कढ़ाई में चिपकेगा नहीं। अब गैस की फ्लेम मीडियम कर देंगे और पनीर के सारे टुकड़े ऐड कर देंगे और वन फोर्थ टी स्पून नमक ऐड करेंगे और हल्के हाथ से हम इस तरह से पनीर को सौते कर लेंगे, जिससे पनीर बिल्कुल टूटेगा नहीं और नमक का टेस्ट भी अच्छे से आ जाएगा और हल्का सौते भी हो जाएगा। तो हमें बहुत ज़्यादा देर तक सौते नहीं करना है, सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए सौते कर लेंगे, जिससे सब्जी में पनीर टूटेगा भी नहीं और बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। तो देखिए यहाँ पनीर अच्छे से सौते हो गया है, तो हम इसे एक प्लेट में निकाल देंगे और इसी पैन में हम सब्जी बनाएंगे। तो आप चाहो तो गैस बंद करके पनीर को निकाल सकते हो। अब सब्जी बनाने के लिए वन फोर्थ टी स्पून जीरा, चुटकी भर हींग और एक हरी मिर्ची के इस तरह से टुकड़े करके फिर ऐड करेंगे और दो से तीन मिनट के लिए सौते कर लेंगे। अब सबसे पहले हमने जो ग्रेवी बनाई थी वो ऐड कर देंगे और गैस की फ्लेम स्लो टू मीडियम रख देंगे और चम्मच से चलाते हुए ग्रेवी को हमें अच्छे से पकाना है, जिससे ग्रेवी में से बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। तो साथ में हम मसाले भी ऐड कर देंगे, एक टीस्पून धनिया जीरा पाउडर, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और इसमें हम भोज का शाही पनीर मसाला ऐड करेंगे, जिससे ये सब्जी एकदम रेस्टोरेंट जैसी बनती है, क्योंकि ये मसाला ऐड करने से फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। तो हम एक टीस्पून शाही पनीर मसाला ऐड करेंगे और भोज के सारे मसाले प्योर जैन हैं, तो आप बिना टेंशन यूज़ कर सकते हैं। और My Jain recipe के व्यूअर्स को 18% एडिशनल डिस्काउंट है, तो मैंने फ़ोन नंबर और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो आप आसानी से ऑर्डर कर सकते हो। तो देखिए यहाँ सारे मसाले मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें दो टेबलस्पून दही को फेंट कर फिर ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और तुरंत चम्मच से चलाते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे, जिससे दही बिल्कुल ग्रेवी में फटेगा नहीं। और इस तरह से थोड़ा सा दही ऐड करने से ग्रेवी बहुत रिच बनेगी और बिल्कुल खट्टा दही का यूज़ नहीं करना है। साथ में हम डेढ़ टेबलस्पून मलाई ऐड करेंगे, एक टीस्पून चीनी, आधी टीस्पून नमक और थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड करेंगे। और साथ में जो हमने छोटा सा टुकड़ा पनीर का रखा था वो भी ग्रेटर से ग्रेट करके ऐड करेंगे, जिससे ग्रेवी हमारी एकदम क्रीमी और रिच बनेगी और गाढ़ी भी हो जाएगी। तो देखिए ग्रेट करने के बाद एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब सब मिक्स करने के बाद हमें ग्रेवी को चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से पकाना है, जिससे मसालों का फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा और ग्रेवी भी हमारी थोड़ी गाढ़ी हो जाएगी। अब जो हमने पनीर को सौते किया था वो पनीर के टुकड़े ऐड कर देंगे और एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे। और पनीर ऐड करने के बाद भी हमें सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से पका लेना है। तो गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे, जिससे पनीर में भी मसालों का टेस्ट और ग्रेवी का टेस्ट अच्छे से आ जाएगा और पनीर बिल्कुल फीका नहीं लगेगा। तो ग्रेवी और पनीर को हमें ढककर पकाने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए दो से तीन मिनट में सब्जी भी थोड़ी गाढ़ी हो गई है और मसालों का टेस्ट भी अच्छे से आ गया है। तो इसमें हम थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो सब्जी की बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो अब गैस बंद कर देंगे और लास्ट में हम थोड़ा सा नींबू का रस निचोड़ देंगे।
तो नींबू का रस आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करेंगे, आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हो। और इतनी सब्जी हम तीन से चार लोग को सर्व कर सकते हैं। तो इसे हम गर्मा-गर्म सर्व करेंगे।
बहुत ही मज़ेदार एकदम रेस्टोरेंट या ढाबा स्टाइल क्रीमी और रिच ग्रेवी के साथ Jain Shahi Paneer की सब्जी बनकर तैयार है।
सब्जी का आप रोटी, पराठा, नान या फिर राइस के साथ
लंच या डिनर किसी भी वक्त एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही हो और ट्राई भी करते हो और अच्छी बनती हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.